Welcome back my dear student. Today's our topic is classification of arthropoda. हमने हमारे लास्ट लेक्चर के अंदर जो आर्थ्रोपोडा है उस आर्थ्रोपोडा के जनरल करेक्टर्स के बारे में डिस्कशन किया था। हालांकि वीडियो काफ़ी लेंथी थी, लेकिन उसके पीछे एक कारण था कि भी ये फाइलम आर्थ्रोपोडा हमारी नॉलेज के हिसाब से हमने डिस्कशन किया था कि भी ये काफ़ी बड़ा है, तो इस वजह से आप जो है इस वीडियो को भी थोड़ा सा पेशेंसली देखेंगे क्योंकि इसका क्लासिफिकेशन भी काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो हम यहाँ डिस्कशन करेंगे क्लासिफिकेशन जो है, उस क्लासिफिकेशन में आर्थ्रोपोडा में आप देखोगे कि भी इसको जो है टोटल सिक्स सब फाइलम के अंदर डिवाइड किया गया है, यानी कि phylum Arthropoda divided into six sub phylum on the basis of, किस बेस पर इसको जो है छह फाइलम के अंदर डिवाइड किया गया। पहला है डिवीजन ऑफ बॉडी, बॉडी का जो है मतलब डिवाइडेशन जो है वो होता है या नहीं होता उसके बिहाफ। दूसरा प्रेजेंस ऑफ एंटीना, एंटीना है या नहीं, एंटीना एक सेंस ऑर्गन है, वो हमने जो है आर्थ्रोपोडा के जनरल करेक्टर में भी देखा था। इसी तरीके से मैंडिबल्स और माउथ पार्ट प्रेजेंट है या एब्सेंट है उसके बिहाफ जो है ये छह फाइलम जो है इसके अंदर बनाए गए। इस क्लासिफिकेशन को जो है स्टोरर और you singer ने जो है वो दिया था। अब उसके अकॉर्डिंग जो है ये छह फाइलम जो है वो कौन कौन से है, फाइलम देखें इसके अंदर। फर्स्ट है ट्राइबोलाइटा, दूसरा इसके अंदर कैलिसिरेटा, तीसरा इसके अंदर है मैंडिबुलेटा, चौथा इसके अंदर आपको पेंटोस्टोमिडा, और फिफ्थ इसके अंदर रहेगा आपका जो है टार्डिग्रेटा, और सिक्स्थ फाइलम जो रहेगा इसके अंदर ओनिकोफोरा। हम एक एक करके इस फाइलम के रिगार्डिंग जो है पूरी डिटेल जो है डिस्कशन करना चाहेंगे, और इस डिटेल में सबसे पहले हम देखेंगे इसके अंदर सब फाइलम ट्राइबोलाइटा। देखो बात करेंगे ट्राइबोलाइट, ये एनिमल जो है एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, मीन टू से अभी ये वर्तमान में मौजूद नहीं है, हालांकि इनके फॉसिल जो है वो ज़रूर मिलते हैं इसके अंदर। एक्सटिंक्ट मेराइन वाटर ये एनिमल हैं या होते थे। अब बात करेंगे इसके अंदर now their body their fossils are founded, मतलब अभी इनके जो है फॉसिल्स जो है वो इसके अंदर अभी मिल रहे हैं। फॉसिल्स के रिगार्डिंग बात करेंगे, what is fossils, ये एक अलग टॉपिक होता है, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये फोटोग्राफ में मैंने जो है इसके एक फॉसिल्स का जो है एक इमेज जो है उसको मैंने यहाँ पर लगाया। तो ये एक्चुअल के अंदर एक स्टोन है, उस स्टोन के अंदर इसका इम्प्रिंट दिखाई दे रहा है फॉसिल के रूप में। तो फॉसिल जो है वो एक तरीके से अवशेष होते हैं या एक तरीके से निशान होते हैं किसी भी एनिमल के, जो मतलब पहले कभी हुआ करते थे, वर्तमान के अंदर अभी जो है उनके जो है इस तरीके से इम्प्रिंट या निशान जो है वो आपको मिलते हैं। तो ये फॉसिल्स जो है वो आपको दिखाई दे रहा है। फॉसिल्स के साथ ही हम बात करेंगे इसके अंदर कि भी हम इसके बॉडी के जो करेक्टर है उसको साथ में डिस्कशन और करेंगे इसके अंदर। यहाँ देखें इसके अंदर कि भी body have two longitudinal burrow and show three lobes, मतलब यहाँ पर देखो इस तरीके से एक ये, एक ये, दो लंबी जो है इसके अंदर खांच है, और इस खांच से बॉडी जो है वो एक, दो और तीन जो है पार्ट के अंदर डिवाइड है। तो इस तरीके से ये एनिमल जो है वो तीन पार्ट के अंदर डिवाइड है और दो जो इसके अंदर खांच पाई जाती है इसके अंदर। हेड इज नॉट क्लियर, मतलब इनके अंदर अभी भी हेड जो है वो अभी नहीं बना है। Abdomen divided into two to twenty nine segments, ठीक है। हम ज़्यादा डिस्कशन इसके रिगार्डिंग नहीं करेंगे क्योंकि इसके जो है मतलब ज़्यादा एनिमल के जो है अपने को एग्जाम्पल नहीं मिलेंगे इसके अंदर। यहाँ हम बात करेंगे ट्राइएथस, ये जो है मतलब इसका एग्जाम्पल है और इसकी जो है डायग्राम आप देख रहे हो, इस डायग्राम के अंदर आपको ये बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग अपने को मिल रही है। तो देखो इसके अंदर हेड जो है वो अभी सेफेलोन के रूप में है, थोरेक्स है इसके अंदर और पाइजीडियम यानी कि लास्ट पार्ट इसके अंदर दिखाई दे रहा है और ये एब्डोमिनल सेगमेंट जो है वो आपको दिखाई दे रहे हैं इसके अंदर, ठीक है। तो ये तो बात हुआ अपने सब फाइलम जो है ट्राइबोलाइटा के रिगार्डिंग। नेक्स्ट फाइलम जो है सब फाइलम उसके बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट जो सब फाइलम है वो इसके अंदर कैलिसिरेटा। अगला जो फाइलम रहेगा इसके अंदर वो फाइलम रहेगा कैलिसिरेटा। कैलिसिरेटा के रिगार्डिंग कुछ general information, body have cephalothorax. अभी देखिए यहाँ अभी भी जो है हेड नहीं बना है, यहाँ हेड और थोरेक्स जो है वो आपस में फ्यूज है, तो सिफेलोथोरेक्स है एंड एब्डोमन, दो पार्ट में इसका जो है बॉडी डिवाइड है। दूसरा इसके अंदर सिफेलोथोरेक्स हैव सिंपल आईज, इनके अंदर सिंपल आईज जो है वो मिलेगी। हालांकि कंपाउंड आई का पाया जाना ये अपने आर्थ्रोपोडा का करेक्टर है, लेकिन यहाँ सिंपल आई मिलेगी इसके अंदर। ए पेयर ऑफ चेलिसिरेई, कैलिसिरेई ये मिलेगी इसके अंदर, और एक पेयर जो है इसके अंदर आपको पे, पेडीपेल्प जो है वो इसके अंदर मिलेंगे, और फोर पेयर इसके अंदर जो है आपको वॉकिंग लेग मिलेगी, चलने के लिए जो है टांगे जो है इसके अंदर फोर पेयर आपको इसके अंदर दिखाई देगी इसके अंदर। फिर बात करेंगे excretion by Malpighian tubule. Malpighian tubule हम इंसेक्ट का करेक्टरिस्टिक फीचर देख रहे थे, लेकिन यहाँ इस ग्रुप के अंदर भी आपको जो है मेलपिगियन ट्यूब्यूल्स जो है मिल सकती है। इसके अलावा कोक्सियल ग्लैंड, कोक्सियल ग्लैंड जो है एंटीनल ग्लैंड से मिलती जुलती है, हालांकि इसके जो फुट है उस फुट के जो फर्स्ट पार्ट जो इसके बॉडी से जुड़ा होता है उस पार्ट को अपने कोक्सस कहते हैं। कोक्सस से जो है मतलब ग्लैंड जो है जुड़ी रहती है, तो इस वजह से कोक्सियल ग्लैंड के नाम से अपने जानेंगे इसके अंदर। Respiration by gills, respiratory organ होता है, ट्रेकिया भी इसके अंदर मिल सकती है, और बुक लंग्स, बुक लंग के रिगार्डिंग हमने प्रीवियस जो लेक्चर है उसके अंदर डिस्कशन किया था, तो उसकी ज़्यादा डिटेल मैं यहाँ नहीं बताऊंगा। तो बुक लंग्स इसके अंदर पाए जाते हैं। यूनिसेक्सुअल होते हैं, इट मीन्स टू से यहाँ पर सेक्स जो है इसके अंदर सेपरेट है। यहाँ इस जो सब फाइलम है, इस सब फाइलम की जो है तीन मेन क्लासेज है। इन तीन मेन क्लासेस के अंदर आपको जो है फर्स्ट क्लास इसके अंदर मिलेगी वो होगी इसके अंदर मीरोसोरोम, मीरोसोमेटा। फर्स्ट क्लास रहेगी मीरोसोमेटा। मीरोसोमेटा के अंदर आप जो है ये एक एग्जांपल देखेंगे लिमुलस। लिमुलस को आप किंग क्रैब के नाम से भी जानते हैं जनरल के अंदर, और ये एकमात्र ऐसा, सॉरी, एक ऐसा एग्जाम्पल है जो मतलब अभी भी लिविंग फॉसिल्स की कैटेगरी के अंदर इसको रखा गया है। तो यहाँ हम बात करेंगे लिविंग फॉसिकल, फॉसिल्स क्या होते हैं। लिविंग फॉसिल्स ऐसे एनिमल जो इनके साथ के जो मेंबर है वो अभी क्या हो चुके हैं, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, लेकिन हमारे ये अभी उसी समय के जो एनिमल जो पहले मतलब उसके साथ वाले एक्सटिंक्ट हो चुके हैं वो अभी भी यहाँ अभी जिंदा है। मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि लिविंग फॉसिल्स का मतलब ये है कि ऐसे एनिमल जिनके साथ के जो मेंबर है वो तो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, जिनके फॉसिल्स मिल रहे हैं, ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ जो है अभी भी ये जिंदा है उस फॉसिल्स के टाइम के एनिमल के रूप में, ठीक है। तो इस तरीके से इसे लिविंग फॉसिल्स कहते हैं। आ, ये देखिए आप जो है किंग क्रैब देख रहे हो, काफ़ी इंटरेस्टिंग ये मेंबर है, भीष्म पितामह कह सकते हो आप इसको, ठीक है। तो क्योंकि ये जो है मतलब अपनी इच्छा मृत्यु अभी इसने जाहिर नहीं की है, अभी तक ये ख़त्म नहीं हुआ है। एक और इंटरेस्टिंग बात, इस एनिमल के अंदर एक ऐसा जो इसके ब्लड से निकलने वाला एक्सक्रीटरी सॉरी एक ब्लड से निकलने वाला सब्सटेंस होता है जो घाव को भरने की एक अपूर्व क्षमता रखता है। तो इस वजह से वैज्ञानिक जो है इस एनिमल के जो ब्लड है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में शोध कर रहे हैं ताकि भविष्य के अंदर घाव भरने में क्या मिले, सफलता अपने को आसानी से मिल सके इसके अंदर। तो इस तरीके से ये इंपॉर्टेंस इसकी है लिमुलस या किंग क्रैब। तो किंग क्रैब जो है वो आपने यहाँ पर देखा इसके अंदर। अब बात करेंगे इसके बाद में अगला जो फाइलम है, सॉरी अगली जो क्लास है उसके बारे में बात करेंगे इसके अंदर। अगली क्लास रहेगी एरिकनीडा की, ठीक, ठीक है। एरिकनीडा जो क्लास है, इस एरिकनीडा क्लास के अंदर आपके बिच्छू, मकड़ियाँ वगैरह, चिंचड़ वगैरह इसके अंदर क्या की जाती है, शामिल की जाती है। यहाँ आप देखोगे इसके एग्जाम्पल जो है वो देख रहे हैं इसके अंदर पेलिमिनस, जिसको आप स्कॉर्पियन के नाम से जानते हैं, ये आप देख रहे हो भाई साहब, ये बिच्छू जो है वो आपको दिख रहा है इसके अंदर। और इसकी खासियत क्या है कि भी इसकी जो टेल है, इस टेल के ऊपर क्या पाया जाता है, स्टिंग पाया जाता है, ठीक है। तो ये हमारा जो है स्कॉर्पियन या फिर पेलिमिनस जो है बिच्छू इस क्लास का मेंबर है, ठीक है। इसी तरीके से एरिनस जो स्पाइडर के नाम से जानते हैं, स्पाइडर जो है मतलब आप देखते हो कि भी एक तरीके से इनके अंदर एक स्पेशल टाइप की जो ग्लैंड पाई जाती है और उस स्पेशल टाइप की एब्डोमिनल ग्लैंड से एक धागे जैसा सब्सटेंस सिक्रीट किया जाता है और धागे जैसे सब्सटेंस से ये जो है एक स्टिकी चिपचिपा जो है जाल बनाते हैं और इस जाल से जो है मतलब अपने शिकार को ये क्या करते हैं, पकड़ते हैं इसके अंदर। इसके अलावा आपने टिक, चिंचड़ जिसे हम कहते हैं, ये आमतौर पे जो घरेलू जानवर होते हैं उन जानवर की त्वचा के ऊपर लगने वाला जो है ये इंसेक्ट होता है, ठीक है। इसके देखें इसके अंदर काफ़ी जो है इससे नुकसान पहुंचता है पशुओं को, तो ये टिक चिंचड़ जिसे हम कहते हैं वो देख रहे हैं इसके अंदर। इसी तरीके से एक और मेंबर जो इसके अंदर आप देख रहे हो वो है इसके अंदर लाइकोसा, ठीक है। इसे स्वीप स्पाइडर के नाम से जानते हैं, भेड़ की जो स्पाइडर है उसके नाम से, लेकिन आमतौर पे ये ज़मीन के ऊपर काफ़ी ज़्यादा मात्रा के अंदर देखने को मिलती है स्पाइडर जो है, ठीक है। काफ़ी एग्रेसिव नेचर की होती है, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपको जो है इस क्लास के एरिकनीडा क्लास के मेंबर है उसके बारे में पता चला। क्लास जो है इसके अंदर पिक्नोगोनिडा, ये क्लास आपकी रहेगी। तो पिक्नोगोनिडा जो क्लास है, इस पिक्नोगोनिडा क्लास के अंदर मेंबर आपको देखें इसके अंदर निम्फाइनोन, निम्फायोन, ठीक है, निम्फोन, सॉरी निम्फोन जो है इसके अंदर आप देख रहे हो, तो निम्फोन को आप सी स्पाइडर कहते हैं। देखो इस, इस का एनिमल जो है उसकी फोटोग्राफ देखें तो इस फोटोग्राफ में आप देखो कि भी काफ़ी बड़ा जो है इसका मतलब एरिया को ये कवर करता है और पानी के ऊपर आसानी से ये क्या कर सकती है, एक तरीके से सरफेस के ऊपर स्टेबल रह सकती है। तो इस वजह से ये पानी के अंदर रहने वाली मकड़ी है, ठीक है। इसी तरीके से एक और इसके अंदर जो है मेंबर आपके अंदर इसको देखेंगे इसके अंदर पिकिनोगोनम, ठीक है, ये मेंबर आपका पिकिनोगोनम है। ये भी एक मकड़ी जैसा ही मिलता जुलता है, लेकिन इंटरेस्टिंगली इसकी स्ट्रक्चर कुछ अलग तरीके की आपको दिखाई दे रही है। तो इस तरीके से आपने जो है इस पिक्नोगोनिडा की जो है क्लास है उसके मेंबर के बारे में आपने डिस्कशन किया है। ये तो हमारा सेकंड फाइलम कैलिसिरेटा है, उसके रिगार्डिंग बात हुई। अब इम्पोर्टेंट जो ए, हमारा जो फाइलम आता है सब फाइलम, वो आता है सब फाइलम मैंडिबुलेटा। देखो सब फाइलम मैंडिबुलेटा जो है उसके करेक्टरिस्टिक, देखो बॉडी डिवाइड्स इसके अंदर जो है मतलब तीन सेगमेंट के अंदर होती है, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। देखो यहाँ पर सेफेलोथोरेक्स की जगह हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन जो है इसके अंदर मिल रहे हैं इसके अंदर, ठीक है। तो हेड अलग हो चुका है इसके अंदर। हेड है सिंपल या कंपाउंड आइज, ठीक है, a pair of antenna, a pair of mandible, a pair of maxilla, ठीक है। तो ये कुछ इसके अंदर मिलने वाले जो है हेड के अंदर जो माउथ पार्ट है और सेंसरी ऑर्गन है उसके रिगार्डिंग हमने डिस्कशन किया। ये इसके अंदर जो है मिलने वाले करेक्टरिस्टिक फीचर होते हैं इसके अंदर। Excretion by Malpighian tubules, antennal या ग्रीन ग्लैंड, ठीक है, तो ये कुछ इसके अंदर एक्सक्रीटरी ऑर्गन के रिगार्डिंग हो गया। रेस्पिरेशन बाय गिल्स और ट्रेकिया, मतलब श्वसन अंग जो है इसके अंदर गिल्स और ट्रेकिया जो है वो इसके अंदर पाई जाती है। ये मेंबर का, ये सब फाइलम काफ़ी डाइवर्सिफाई है, मतलब इसके मेंबर जो है वो आपको काफ़ी ज़्यादा मात्रा के अंदर मिलेंगे। तो इसकी टोटल जो है छः क्लास है, सिक्स क्लासेज है इसकी। तो सिक्स क्लासेज में हम जो है कुछ इसके एग्जाम्पल जो है वो देखते जाएंगे, एक एक करके उनको मेंशन भी करते जाएंगे। इसकी जो है क्लास सबसे पहले वाली जो है वो क्लास क्रस्टेशिया। क्रस्टेशिया क्लास जो है उसके अंदर आपको मेंबर जो है वो एक्वेटिक टाइप के मेंबर मिलेंगे और काफ़ी बड़ा जो है मतलब ये क्लास इंसेक्टा के बाद दूसरी जो है बड़ी क्लास के रूप में इसको क्या किया जाता है, जाना जाता है, ठीक है। तो क्रस्टेशिया क्लास के अंदर एक्वेटिक टाइप के एनिमल होते हैं, ठीक है। इसमें आप एग्जाम्पल देखें इसके अंदर डेफनिया, जिसको आप जो है जलीय पिस्सू के नाम से जानते हैं, ये देख रहे हो आप डेफनिया की फोटोग्राफ। तो डेफनिया जो है वो कुछ इस तरीके से आपको मेंबर दिखाई देगा। इसी तरीके से पेलियमोन, जिसको झींगा मछली के नाम से भी जानते हैं, ये पेलियमोन आपको दिखाई दे रहा है। मैं इसकी फोटोग्राफ जो है यहाँ दिख रहा हूँ, इसके अंदर क्लियर हो चुकी है, मैंने यहाँ से हटाया। इसके बाद देखें इसके अंदर पेलियमोन के बाद अगला जो है साइक्लोप्स।
साइक्लोप्स जो है वो ये मेंबर दिखाई दे रहा है, ये भी एक्वेटिक मेंबर होता है। इसको सौ पत्नियों का पति कहते हैं क्योंकि ये एक ऐसा मेंबर है जो मतलब पॉलीगेमस टाइप का, मतलब बहुत सारी जो है मतलब फीमेल को ये फर्टाइल करने की क्षमता रखता है। इसी तरीके से कैंकर, कैंकड़ा जिसे हम कहते हैं वो हम देख रहे हैं, तो कैंकड़े का ये फोटोग्राफ देख रहे हो। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इसकी फूड वैल्यू के हिसाब से इसको खाने के तौर पर काम में लिया जाता है इसके अंदर। फिर बाद में आती है सेकुलाइना। सेकुलाइना जो है वो क्रैब एक्टोपैरासाइट होता है, यानी कि केकड़े के ऊपर पाए जाने वाला ये मेंबर होता है। हालांकि मैं इस डायग्राम के अंदर दिखाता हूँ कि भी जो सेकुलाइना है वो है कहाँ पे एक्चुअल के अंदर। ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये इसके एब्डोमेन के ऊपर मौजूद जो है सेकुलाइना दिखाई दे रहा है। इस सेकुलाइना की खासियत ये है कि भी ये क्रैब के ऊपर पैरासाइट होने के साथ साथ इसकी नेचर इस प्रकार की है कि भी ये सेक्स को चेंज भी कर देता है, यानी कि मेल को फीमेल के अंदर, फीमेल को मेल के अंदर, जिस एनिमल के ऊपर ये पैरासाइट के रूप में ये पाया जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये भी इसका एक जो मतलब स्पेशल करेक्टरिस्टिक इसके अंदर होता है। सेकुलाइना के बाद में आप देखो यूपगेरस। यूपगेरस को आप हर्मिट क्रैब या साधु केकड़े के नाम से भी जानते हैं। तो ठीक है, थोड़ा सा इसके रिगार्डिंग मैं ये एक दो तीन तीन फोटोग्राफ है, इसको जो मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा। यूपगेरस के बारे में बात करें तो इसमें देखो सबसे पहले तो ये जो एनिमल है वो कुछ इस तरीके का होता है। एक्चुअल में जो यूपगेरस है उसके स्ट्रक्चर जो है कुछ इस तरीके से होती है, इसकी जो टांगे वगैरह, ये इसका जो है एब्डोमन जो है वो दिखाई दे रहा है इसके अंदर। लेकिन ये रहता किसके अंदर, रहने के लिए इसके अंदर जो है मतलब यहाँ पर आप देखोगे कि भाई ये जो कोई भी मोलस्कन एनिमल है उस मोलस्कन एनिमल के जो सेल है उस सेल के अंदर ये क्या करता है, सर्वाइव करता है। तो यहाँ देखें इसके अंदर आपको दिखाई देगा कि भाई ये जो यूपगेरस है, यूपगेरस जो है वो किसी एक मोलस्कन एनिमल के जो सेल है उसके अंदर घुसा हुआ है। लेकिन एक चीज़ और देखेंगे इसके अंदर, यूपगेरस जो है वो सेल के अंदर मिल रहा है, लेकिन ये कई बार क्या होता है कि अपने जो सेल है उस सेल के ऊपर कुछ जो है मतलब सिलेंट्रेट एनिमल है उनको भी रखता है। इस सिलेंट्रेट एनिमल का और इस यूपगेरस के साथ एक तरीके से एसोसिएशन इनका हो जाता है। तो एसोसिएशन का बेनिफिट ये होता है कि भी ये जो सिलेंट्रेट एनिमल है ये क्या करता है कि भी इसको एक तरीके से फूड प्रोवाइड करने में हेल्प करता है, जबकि ये जो आपका यूपगेरस है उसको फूड वाले स्थान पर ले जाने का काम करता है। तो दोनों को इसमें क्या होता है, बेनिफिट होता है। हालांकि इनका ये जो एसोसिएशन, ये ज़रूरी नहीं कि फिजियोलॉजिकल एसोसिएशन हो, दोनों के एसोसिएशन के बगैर भी ये क्या कर सकते हैं, आसानी से जिंदा रह सकते हैं इसके अंदर। इसका एक और मेंबर रह जाता है इस क्लास का, वो इसके अंदर क्या है, एस्टेकस, क्रेफिश के नाम से हम इसे जानते हैं। तो एस्टेकस जो है उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे तो ये काफ़ी बड़ी जो है साइज के अंदर ये पेलियमोन जैसा दिखने वाला एनिमल होता है। इसको भी खाने के तौर पर क्या किया जाता है, काम में लिया जाता है फूड वैल्यू के हिसाब से। इसकी अगली क्लास है क्लास इंसेक्टा। इंसेक्टा जो है वो लार्जेस्ट क्लास है। हालांकि मैंने जो है यहाँ मेंबर जो है इसके अंदर कुछ ही शामिल करें, लेकिन जनरल डिस्कशन में हमने क्लासिफिकेशन के रिगार्डिंग जो है करेक्टर्स में हमने ज़्यादा मेंशन नहीं किया, क्योंकि हमने एक जनरल इंसेक्ट के रिगार्डिंग जो है आउटलाइन पहले भी देख ली थी, जो आर्थ्रोपोडा के क्लासिफिकेशन के अंदर, आर्थ्रोपोडा का जनरल डिस्कशन उसमें भी डिस्कशन किया था। थ्री पेयर वॉकिंग लेग होती है इसके अंदर और टू पेयर विंग्स इसके अंदर पाए जाते हैं। कंपाउंड आई का मिलना, ये बेसिक इसके क्या होते हैं, करेक्टर होते हैं। अब एक एक करके जो है मतलब हम कुछ एक एग्जाम्पल देखेंगे इसके अंदर। लेपिस्मा, जिसको आप सिल्वर फिश कहते हैं, ये आप जो मेंबर देख रहे हो सबसे पहले, ये आमतौर पे क्या होता है कि भी जो पुरानी रद्दी किताबें वगैरह होती है, दीवारों के ऊपर ये चमकीला सा कीड़ा होता है और ये मतलब बिना पंख वाला जो है एक इंसेक्ट है, एपटेरस टाइप का। तो इस तरीके से ये मेंबर आप देख रहे हो इसके अंदर। इसकी इसका क्वेश्चन के हिसाब से भी ऐसा क्वेश्चन जरूर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है कि भी सिल्वर फिश जो है वो एग्जाम्पल फिश का नहीं है, इस हिसाब से जो है मतलब एक क्वेश्चन जो है जरूर बनता है इसके अंदर। फिर अगला मेंबर इसके अंदर देखेंगे ड्रैगन फ्लाई। ड्रैगन फ्लाई जो है वो आप देख रहे हो इसके अंदर ये एक जैसे कि जो हमारे चौपड़ या हेलीकॉप्टर जैसा दिखने वाला ये इंसेक्ट है। इसी तरीके से आप देखोगे इसके अंदर मस्का डोमेस्टिकस, जिसको हाउस फ्लाई कहते हैं, घर के जो है मक्खी के रूप में इसको क्या किया जाता है, जाना जाता है। ये देखो आप मस्का डोमेस्टिकस का डायग्राम देख रहे हो, मैंने यहाँ से इसको हटाया है, ठीक है, वो क्लियर हो रही है इसके अंदर स्ट्रक्चर इसके अंदर। फिर देखो आप इसके अंदर देखो कि एपिस हनी बी, हनी बी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हनी बी जो है उससे शहद बनता है, वैक्स भी बनती है। इसका एक टॉपिक अलग से जो है मैं वीडियो के तौर पर आपको बी कीपिंग के रूप में या एपीकल्चर के रूप में अलग से डालूंगा, तब वहाँ उसके बारे में ज़्यादा डिटेल हम डिस्कशन करेंगे इसके अंदर। इसके अलावा इसका एक और मेंबर देखेंगे खटमल, साइमेक्स जिसे हम कहते हैं। ये देखो खाज खुजली जो है पुराने कपड़ों के अंदर इस तरीके से शरीर जो है गंदा मैला यदि रहे तो उनके अंदर ये मेंबर जो है वो ज़रूर पाया जाता है। तो ये खटमल जो आप देख रहे हो इसके अंदर। इसी तरीके से आप देखोगे इसके अंदर एक और मेंबर जो है इसके अंदर रानाटारा। रानाटारा जो है उसको आप जलीय बिच्छू के नाम से जानते हैं, कुछ इस तरीके से इसकी शेप होती है इसके अंदर, ठीक है, ये रानाटारा हुआ, ठीक है। इसी तरीके से आप देखोगे इसके अंदर बॉम्बेक्स मोराई, बॉम्बेक्स मोराई जो है उससे आप सिल्क वर्म के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। इससे जो है सिल्क प्राप्त किया जाता है, धागा जो है सिल्क के रूप में साड़ी वगैरह कपड़े वगैरह बनाने के अंदर काम में लिया जाता है। इसके लार्वा से कोकून जो है वो बनाया जाता है इसके अंदर। इसको भी एक अलग टॉपिक के रूप में हम जब सेरीकल्चर है उसके रिगार्डिंग मैं आपसे वादा करता हूँ कि भी एक वीडियो के तौर पर इसके अंदर मैं उन टॉपिक को शामिल करूंगा या अलग से बताएंगे इसके अंदर। इसी तरीके से आप देखोगे ये आपका लोकस्ट, लोकस्ट देख रहे हो, ये काफ़ी नुकसान पहुंचाने वाला जीव होता है, ठीक है। टिड्डी दल के रूप में, ये समूह के रूप में, झुंड के रूप में ये आते हैं, ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में फसलों को सामूहिक रूप से ये क्या करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। इसी तरीके से आप देखोगे ड्रोसोफिला, जिसको फ्रूट फ्लाई के नाम से जानते हैं, ये डायग्राम जो है फ्रूट फ्लाई का आप देख रहे हो इसके अंदर। इसी तरीके से एनाफ्लीज, एनाफ्लीज से तो आप परिचित ही होंगे क्योंकि इससे मलेरिया रोग जो है वो फैलता है, फैलाया जाता है एक व्यक्ति से, लेकिन मलेरिया रोग जो है वो प्रोटोजोआ आपके प्लाज्मोडियम के कारण होता है, लेकिन फैलाया जो है ये एक वेक्टर हो गया। ये आप देख रहे हो एनाफ्लीज मच्छर जो है उसके द्वारा डेंगू वगैरह जो है वो भी इसी मच्छर से जो है फैलाई जाती है इसके अंदर। इसी तरीके से आप देखोगे इसके अंदर बटरफ्लाई, बटरफ्लाई के बारे में आप जानते हो इसका एक अलग ही संसार होता है जिसमें तरह तरह की बटरफ्लाई होती है। हालांकि मैंने एक ही डायग्राम जो है यहाँ पर मेंशन किया है, ठीक है। तो इस तरीके से बटरफ्लाई भी इसमें शामिल की जाती है, ठीक है। यहाँ बीटल, बीटल के रिगार्डिंग देखो ये आप देख रहे हो, ये, ये लेडी बर्ड बीटल जो है आप देख रहे हो, इसी तरीके से ये बीटल का एक एग्जाम्पल है, इसी तरीके से ये बीटल। तो एक तरीके से काफ़ी कोलियोप्टेरा के जो इसके ऑर्डर है उसके अंदर का, इस क्लास का एक ऑर्डर है कोलियोप्टेरा, उसके अंदर जो है इसको विशेष तौर पर क्या किया जाता है, डिटेल में डिस्कशन किया जाता है। हालांकि इंसेक्टा क्लास के कुछ एक मेंबर हमने जो है यहाँ प्रयास किया कि भी कुछ कुछ मेंबर जो है वो इसके ग्रुप से संबंधित या इससे संबंधित जो इंसेक्ट के जो मेंबर है उसको हमने यहाँ सम्मिलित करते हुए इसको एक छोटा सा प्रयास किया, हालांकि काफ़ी बड़ा ग्रुप है। फिर बात करेंगे हम नेक्स्ट क्लास के बारे में। क्लास हमारी जो है इसके अंदर नेक्स्ट रहेगी वो इसके अंदर थर्ड क्लास है डिप्लोपोडा। डिप्लोपोडा के अंदर आप जूलस, ठीक है, जूलस जो है वो एक्चुअल के अंदर आपके मिलीपीड सहस्त्रपादी के नाम से इसको हम हिंदी में जानते हैं। मैं डायग्राम को जो है थोड़ा सा जूम करने का प्रयास करूंगा तो इसमें आपको काफ़ी हद तक जो है इसके रिगार्डिंग जो है इन्फॉर्मेशन मिलेगी इसके अंदर। तो आप पहले फोटोग्राफ देख रहे हैं इसके अंदर मिलीपीड्स है उसको देख रहे हो इसके अंदर, ठीक है। इसमें आपको छोटे छोटे पाँव दिखाई दे रहे होंगे इस लाइनिंग के ऊपर जो है इस तरीके से, ये काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पाँव वाला एनिमल होता है। दूसरा इसके अंदर ग्लोमेरिस जो है जिसको वुड लाउस के नाम से जानते हैं, ये एनिमल जो है वो आपको दिखाई दे रहा है इसके अंदर। तो इस तरीके से डिप्लोपोडा के अंदर आपको क्लास के अंदर इस तरीके के मेंबर जो है वो दिखाई देंगे इसके अंदर। एक और क्लास है इसकी जिसको आप प्लूरोपोडा के नाम से जानते हैं, ठीक है, ये प्लूरोपोडा और प्लूरोपस जो है इसका एक मेंबर होता है। तो ये आप कुछ इसी तरीके से इसका मेंबर जो है वो आप देख रहे हैं इसके अंदर, ठीक है। इसी तरीके से इसकी एक क्लास और है जिसको आप सिमफाइला के नाम से जानते हैं। तो सिमफाइला में जो है आपके स्क्यूटिग्रेला ये एनिमल है जो वो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है इसके अंदर, ठीक है। इसी तरीके से आपका जो है इसके अंदर चिलोपोडा, चिलोपोडा के अंदर आप जो है किलोपोडा भी कह देते हैं इसे, ठीक है। तो ये आप जो है स्क्लेन, स्क्लोपोंडा, स्क्लोपेंड्रा, ठीक है, जिसे सेंटीपीड या कन खजूरे के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। मिलीपीड और सेंटीपीड, सेंटीपीड में आपको देखो पाँव की संख्या जो वो कम दिखाई देगी, जबकि इसके अंदर आपको जो जूलस है या सॉरी मिलीपीड के अंदर आपको पाँव की संख्या ज़्यादा दिखाई देती है, जबकि सेंटीपीड के अंदर आपको पाँव की संख्या क्या दिखाई देती है, कम दिखाई देती है इसके अंदर। ये तो हुई हमारी जो क्लास जो है <clears throat> जो फाइलम था उसके रिगार्डिंग, ठीक है। तो फाइलम हमने सब फाइलम जो है उसके रिगार्डिंग मैंडिबुलेटा की छह क्लासों को डिस्कशन किया। अब हमारी जो है सब फाइलम जो है वो रहेगा इसके अंदर पेंटोस्टोमिडा। देखो पेंटोस्टोमिडा जो है सब फाइलम है, इसके एनिमल जो है सॉफ्ट बॉडी, वर्म लाइक उनका शरीर होता है, अनसेगमेंटेड होता है शरीर जो है वो हेड थोरेक्स वगैरह एब्डोमेन के अंदर डिवाइड नहीं होता।
These are endoparasite in trachea, मतलब ये ट्रेकिया के अंदर जो है मिलने वाला एक एंडोपैरासाइट होते हैं, ट्रेकिया श्वसन नलिका का एक हिस्सा होता है, ठीक है। इसी तरीके से एंटीना और लोकोमोटरी ऑर्गन जो है वो एब्सेंट है, तो एक तरीके से सिंपल टाइप के ये एनिमल होते हैं, ठीक है। इसका एग्जाम्पल आप देखोगे इसके अंदर लिंगुलुआटा, लिंगु, लिंगुआटा, लिंगु, सॉरी इसका जो है प्रोनाउंसिएशन जो है वो अलग तरीके से हम देखेंगे इसके अंदर, ये आपका लिंगुएटुला, लिंगुएटुला, ठीक है, ये आप देख रहे हो इसके अंदर, तो ये आपका मेंबर है, तो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है इसके अंदर। अब बात करेंगे इसके अंदर हमारा जो है सब फाइलम एक और जो जिसके बारे में हम बात करेंगे, सब फाइलम टार्डिग्रेटा। टार्डिग्रेटा जो सब फाइलम है, इनके जो एनिमल है इसको आप जलीय भालू के नाम से जानते हैं, ठीक है, वाटर बियर के नाम से जानते हैं, ठीक है। बॉडी जो है ट्यूबुलर होती है, अनसेगमेंटेड इसकी बॉडी होती है, साइज इसका वन एम एम होता है। These are endoparasite in trachea, ये भी ट्रेकिया के अंदर जो एंडोपैरासाइट होते हैं, यूनिसेक्सुअल होते हैं, four pair unsegmented small foot जो है इसके अंदर मौजूद होते हैं, ये आप देख रहे हो इसके अंदर इस तरीके से। तो ये चार जोड़ी इसके अंदर क्या पाए जाते हैं, एक दो तीन चार, चार जोड़ी इसके अंदर क्या पाई जाती है, अनसेगमेंटेड जो है पाँव इसके अंदर पाए जाते हैं इसके अंदर। तो इसका एग्जाम्पल आप देखोगे इसके अंदर इकाइनिस, इकाइनिसक्स, ठीक है, जलीय भालू के नाम से हम इसे जानते हैं। तो ये एक मेंबर जिसका फोटोग्राफ आप देख रहे हो, इसके रिगार्डिंग हमने इंफॉर्मेशन यहाँ देखी इसके अंदर। इसका लास्ट जो सब फाइलम है वो सब फाइलम रहेगा ओनिकोफोरा, ठीक है। ओनिकोफोरा जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें जो है मतलब एक मेंबर जो है जिसको पेरिप्टस के नाम से जानते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में कॉम्पिटिटिव एग्जाम के हिसाब से भी पूछा जाता है इसको। देखो इसका जो बॉडी है वो क्या होता है, वर्म लाइक अनसेगमेंटेड और टेरेस्ट्रियल ये एनिमल होता है। हालांकि इसके अंदर सेगमेंट दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये सेगमेंट जो सुपरफिशियल होते हैं। हेड जो है यूनि, यूनिक्लियर और इसी तरीके से एंटीना जो है उसके ऊपर मौजूद है और पेल्प भी इसके अंदर मौजूद है। एक्सक्रीशन जो है नेफ्रीडिया से इसके अंदर होता है और रेस्पिरेशन बाय ट्रेकिया, ट्रेकिया से रेस्पिरेशन इसके अंदर होता है। 14 टू 44 पेयर जो है नेल्स और नेल्स वाले जो है अनसेगमेंटेड जो इसके अंदर फुट जो है वो इसके अंदर आपको दिखाई देंगे इसके अंदर। तो फुट जो है वो इसके अंदर पाए जा रहे हैं, लेकिन उनके अंदर क्ला वगैरह है इसके अंदर। तो इस तरीके से ये जो है आप पेरिप्टस जो है एक फोटोग्राफ भी देख रहे हो, उसमें भी काफ़ी इंफॉर्मेशन होती है। लेकिन पेरिप्टस के रिगार्डिंग हम जो है कुछ बात करेंगे। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये कनेक्टिव लिंक है एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा के। आर्थ्रोपोडा और एनिलिडा के बीच की ये क्या है, एक कनेक्टिव लिंक है। तब इस वजह से जो मतलब इसमें कुछ करेक्टर तो आर्थ्रोपोडा के, कुछ करेक्टर जो है इसके अंदर आपको एनिलिडा के मिक्स मिल रहे हैं, तो इस वजह से इसे कनेक्टिव लिंक के नाम से जानते हैं इसके अंदर, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको जो है बहुत सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने का मैंने जो है एक तरीके से यहाँ पर काम किया है और आपको जो है काफ़ी इन्फॉर्मेशन उपलब्ध हुई होगी। इससे रिलेटेड जनरल डिस्कशन जो है आर्थ्रोपोडा के रिगार्डिंग एक अलग वीडियो है जिसको आप ज़रूर देखिए, और उम्मीद करता हूँ आप आगे भी जो है वीडियो को देखेंगे और सब्सक्राइब करेंगे, औरों को बताएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।